आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने दिए विद्यार्थियों को तनाव मुक्त परीक्षा के गुरु मंत्र। प्रदेश को कल मिलेगी दस हजार करोड़ से अधिक की चौबीस राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं की सौगात। प्रदेश की पाँच राज्यसभा सीटों सहित छप्पन सीटों के लिए सत्ताईस फरवरी को होगा मतदान और शहीद दिवस के अवसर पर कल प्रदेश में कई कार्यक्रमों का होगा आयोजन। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा कि प्रतिस्पर्धा और चुनौतियाँ जीवन में प्रेरणा का काम करती हैं, लेकिन प्रतिस्पर्धा स्वस्थ होनी चाहिए। नईदिल्ली में आज परीक्षा पे चर्चा 2024 कार्यक्रम के जरिए विद्यालय के विद्यार्थियों, शिक्षकों, अभिभावकों से बातचीत के दौरान श्री मोदी ने कहा कि अगर जीवन में कोई चुनौती न हो तो जीवन प्रेरणाहीन और हतोत्साहित करने वाला बन जाता है।
किसी भी प्रकार के प्रेशर को झेलने के लिए सामर्थ्यवान बनाना चाहिए, रोते बैठना नहीं चाहिए, मान के चलना चाहिए कि जीवन में आता रहता है, दबाव बनता रहता है, तो खुद को तैयार करना पड़ता है। हमने अपने तरीके से मन से एक बार इस स्थिति से जीतना है, ये तो संकल्प करना होता है। दूसरा कि जरा दबाव के प्रकार देखें। एक तो दबाव होता है खुद ने ही जो अपने लिए तय करके रखा है कि सुबह चार बजे उठना ही उठना है, रात को ग्यारह बजे तक पढ़ना ही पढ़ना है, आपने तो इतने आंसर सॉल्व करके ही जीतना है, और बड़ा दबाव खुद ही अनुभव करते हैं। मैं समझता हूँ हमने उतना स्ट्रेच नहीं करना चाहिए कि जिसके कारण हमारी एबिलिटी ही टूट जाए।
प्रधानमंत्री के परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम का प्रसारण भोपाल के सुभाष उत्कृष्ट विद्यालय में भी किया गया, जहाँ स्कूल शिक्षा मंत्री उदय प्रताप सिंह ने कहा कि परीक्षा के समय आमतौर पर विद्यार्थी तनाव महसूस करते हैं। इस तनाव को बेहतर समय प्रबंधन के साथ काफी हद तक कम किया जा सकता है। इस मौके पर प्रमुख सचिव स्कूल शिक्षा रश्मि अरुण शमी और अन्य विभागीय अधिकारी मौजूद रहे। खंडवा के स्कूलों में भी कार्यक्रम का प्रसारण किया गया। जिले के केंद्रीय स्कूल में भी बच्चों को लाइव कार्यक्रम दिखाया गया।
इसमें बड़ी संख्या में विद्यार्थी और शिक्षकों ने हिस्सा लिया। बैतूल में एमएलबी हाई स्कूल एकीकृत शासकीय कन्याशाला एवं उत्कृष्ट विद्यालय में स्क्रीन के माध्यम से कार्यक्रम के सीधे प्रसारण की व्यवस्था की गई थी। प्रसारण के दौरान सांसद डीडी उइके ने भी बच्चों के साथ बैठकर उनका उत्साह बढ़ाया। सतना के शासकीय उत्कृष्ट उच्चतर माध्यमिक विद्यालय क्रमांक एक में राज्य मंत्री प्रतिमा बारगी, सांसद गणेश सिंह सहित शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ विद्यालय के छात्र छात्राओं ने कार्यक्रम को सजीव देखा। प्रदेश में दस हजार चार सौ पाँच करोड़ रुपए की लागत से 724 किलोमीटर लंबी 24 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं की सौगात मिलने जा रही है। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी और मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव कल भोपाल और जबलपुर में इन परियोजनाओं का शिलान्यास एवं लोकार्पण करेंगे। भोपाल में आठ हजार अड़तीस करोड़ रुपए लागत से चार सौ अंठानवे किलोमीटर लंबी पंद्रह राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का शिलान्यास कार्यक्रम लाल परेड मैदान में होगा। जबलपुर में दो हजार तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए की लागत से 226 किलोमीटर लंबी नौ राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का शिलान्यास कार्यक्रम वेटनरी कॉलेज ग्राउंड पर होगा। भोपाल में एनएच छियालीस के अयोध्या बाईपास खंड को छह लेन चौड़ीकरण, एनएच एक सौ छियालीस बी के शाहगंज से बाड़ी खंड को चार लेन सड़क निर्माण कार्यों का शिलान्यास किया जाएगा। जबलपुर में एनएच पाँच सौ उनचालीस के टीकमगढ़ झांसी सड़क पर स्थित जामनी नदी पर पुल का निर्माण, चंदिया घाटी से कटनी बाईपास तक दो लेन सड़क उन्नयन कार्य सहित कार्यों का शिलान्यास किया जाएगा। अब समाचारों में वक्त है एक छोटे से अंतराल का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। निर्वाचन आयोग ने पंद्रह राज्यों की छप्पन राज्यसभा सीटों के लिए चुनाव की आज घोषणा कर दी। चुनाव की अधिसूचना आठ फरवरी को जारी होगी। नामांकन पत्र भरने की अंतिम तिथि पंद्रह फरवरी रहेगी तथा मतदान सत्ताईस फरवरी को होगा। इसमें मध्य प्रदेश की पाँच सीट शामिल हैं। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अपने जीवन का बलिदान देने वाले शहीदों की स्मृति में कल 30 जनवरी को देश के साथ प्रदेश में भी शहीद दिवस मनाया जाएगा। भोपाल में मंत्रालय स्थित सरदार वल्लभ भाई पटेल पार्क में प्रातः 11 बजे महात्मा गांधी के बलिदान दिवस एवं शहीदों की स्मृति में दो मिनट का मौन धारण किया जाएगा। अन्य जिलों के साथ नीमच में भी प्रातः ग्यारह बजे सभी शासकीय कार्यालयों में दो मिनट का मौन रखा जाएगा।
संसद के बजट सत्र से पहले सरकार ने दोनों सदनों में सुचारू कार्रवाई सुनिश्चित करने के लिए कल सर्वदलीय बैठक बुलाई है। बजट सत्र इकतीस जनवरी से नौ फरवरी तक चलेगा। इकतीस जनवरी को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण के साथ बजट सत्र की शुरुआत होगी। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण पहली फरवरी को अंतरिम बजट पेश करेंगी। और अब कुछ समाचार संक्षेप में। छतरपुर के बिजावर में जटाशंकर धाम जा रहे पैंतीस लोगों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली पलटने से तीन लोगों की मृत्यु हो गई और कई लोग घायल हो गए। मुख्यमंत्री ने घटना पर शोक व्यक्त किया है। देवास में गेल गैस लिमिटेड द्वारा पीएनजी अभियान के शुभारंभ के अवसर पर सीएनजी स्टेशन से दौड़ का आयोजन किया गया। इकतीस मार्च तक चलने वाली पीएनजी अभियान का उद्देश्य पीएनजी के बारे में जागरूकता लाना है। शहडोल जिले में 20 फरवरी तक चलने वाली ईवीएम व वीवीपैट की एफएलसी को लेकर आवश्यक प्रक्रिया आज से शुरू हो गई है। इसके लिए बेंगलुरू से पाँच विशेषज्ञों की टीम शहडोल आई हुई है। और शिवपुरी जिले के ग्राम टोका में आयुष विभाग के द्वारा आज स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में नागरिकों का स्वास्थ्य परीक्षण के साथ ही निःशुल्क दवा का वितरण भी किया गया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने दिए विद्यार्थियों को तनाव मुक्त परीक्षा के गुरु मंत्र। प्रदेश को कल मिलेगी दस हजार करोड़ से अधिक की चौबीस राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं की सौगात। प्रदेश की पाँच राज्यसभा सीटों सहित छप्पन सीटों के लिए सत्ताईस फरवरी को होगा मतदान और शहीद दिवस के अवसर पर कल प्रदेश में कई कार्यक्रमों का होगा आयोजन। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।